दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे कि घर में इस्तेमाल होने वाली सभी वस्तुओं को इंग्लिश में क्या कहते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। कूड़ादान। कूड़ादान को इंग्लिश में डस्टबिन कहते हैं, डस्टबिन। ये है कुर्सी, इसे इंग्लिश में चेयर कहते हैं, चेयर। चटाई। चटाई को इंग्लिश में मैट कहते हैं, मैट। आईना। आईना को इंग्लिश में मिरर बोलते हैं, मिरर। ये है रुमाल, इसे इंग्लिश में कहते हैं हैंकरचीफ, हैंकरचीफ, या फिर इसे हम हैंकी कहते हैं, हैंकी। घड़ी। घड़ी को इंग्लिश में क्लोक कहते हैं, क्लोक। ये है बाल्टी, इसे इंग्लिश में बकेट कहते हैं, बकेट। बर्तन। बर्तन को इंग्लिश में कहते हैं यूटेंसिल्स, यूटेंसिल्स। नल। नल को इंग्लिश में कहते हैं टैप। ये है सुराही, इसे इंग्लिश में कहते हैं जग, जग। अगरबत्ती। अगरबत्ती को इंग्लिश में कहते हैं इंसेंस स्टिक, इंसेंस स्टिक। बाती। बाती को इंग्लिश में बोलते हैं wick, W I C K, wick. अंगीठी। अंगीठी को इंग्लिश में कहते हैं hearth, H E A R T H, hearth. ये है झूमर, इसे हम इंग्लिश में कहते हैं चैंडेलियर, चैंडेलियर। दांतों का बुरुश। दांतों का बुरुश इसे हम इंग्लिश में कहते हैं टूथब्रश, टूथब्रश। दंत मंजन। दंत मंजन को हम इंग्लिश में कहते हैं टूथ पाउडर, टूथ पाउडर। ये है साबुन, साबुन, इसे हम इंग्लिश में कहते हैं सोप, सोप। साबुनदानी। साबुनदानी को हम इंग्लिश में कहते हैं सोप केस, सोप केस। तौलिया। तौलिया को हम इंग्लिश में बोलते हैं टावल, टावल। कच्छा। कच्छे को हम इंग्लिश में कहते हैं अंडरवियर, अंडरवियर। कमीज। कमीज को इंग्लिश में कहते हैं शर्ट, शर्ट। शौचासन। शौचासन को हम इंग्लिश में कहते हैं टॉयलेट सीट, टॉयलेट सीट, या हम इसे कमोड भी कहते हैं, कमोड। पतलून। पतलून को इंग्लिश में बोलते हैं ट्राउज़र, ट्राउज़र। कंघी। कंघी को हम इंग्लिश में कहते हैं कोम्ब, कोम्ब। तेल। तेल को हम इंग्लिश में कहते हैं ऑयल, ऑयल। झूला कुर्सी। झूला कुर्सी को हम इंग्लिश में कहते हैं स्विंग चेयर, स्विंग चेयर।
अलमारी, अलमारी को हम इंग्लिश में कहते हैं कबर्ड, कबर्ड या इसके अलावा हम इसे अलमीरा भी कहते हैं, अलमीरा। बोरा, बोरा को इंग्लिश में कहते हैं सैक, सैक। दरी, दरी को हम इंग्लिश में बोलते हैं कारपेट, कारपेट। रस्सी, रस्सी को हम इंग्लिश में कहते हैं रोप, रोप। मंदिर, मंदिर को हम कहते हैं टेंपल, टेंपल। रसोई घर, रसोई घर को इंग्लिश में कहते हैं किचन, किचन। कपड़े धोने की मशीन, कपड़े धोने की मशीन को हम कहते हैं वॉशिंग मशीन, वॉशिंग मशीन। कंबल, कंबल को हम कहते हैं ब्लैंकेट, ब्लैंकेट। रजाई, रजाई को इंग्लिश में कहते हैं क्विल्ट, क्विल्ट। खाट या चारपाई, खाट और चारपाई को इंग्लिश में कहते हैं cot, C O T cot. झाड़ू, झाड़ू को इंग्लिश में कहते हैं ब्रूम, ब्रूम। ओखली, ओखली को इंग्लिश में कहते हैं mortar, M O R T A R mortar. पायादान, पायादान को इंग्लिश में कहते हैं डोरमैट, डोरमैट। इसे हिंदी में कहते हैं चिलमची, चिलमची और इंग्लिश में कहते हैं वाश बेसन, वाश बेसन। फूलदान, फूलदान को इंग्लिश में कहते हैं फ्लावर वास, फ्लावर वास। बोतल, बोतल को इंग्लिश में कहते हैं बोटल, बोटल। तिजोरी, तिजोरी को हम इंग्लिश में बोलते हैं सेफ, सेफ। संदूक, संदूक इसे हम इंग्लिश में कहते हैं बॉक्स, बॉक्स। तराजू, तराजू को इंग्लिश में कहते हैं बैलेंस या weighing scale, weighing scale. Sofa, sofa को इंग्लिश में कहते हैं काउच, काउच। पर्दा, पर्दे को हम इंग्लिश में कहते हैं कर्टेन, कर्टेन। छतरी, छतरी को इंग्लिश में कहते हैं अम्ब्रेला, अम्ब्रेला। कलम, कलम को कहते हैं पेन, पेन। किताब, किताब को हम इंग्लिश में बुक बोलते हैं, बुक। गिलास, गिलास को कहते हैं टम्बलर, टम्बलर। इस्त्री, इस्त्री को हम इंग्लिश में कहते हैं आयरन, आयरन।
पोछा। पोछा को हम इंग्लिश में कहते हैं मोप, मोप। तकिया। तकिया को हम बोलते हैं इंग्लिश में कुशन या पिलो, पिलो। गद्दा। गद्दे को हम इंग्लिश में कहते हैं मैटर्स, मैटर्स। मोमबत्ती। मोमबत्ती को हम बोलते हैं कैंडल, कैंडल। चाबी। चाबी को हम इंग्लिश में कहते हैं की, की। ताला। ताला को हम बोलते हैं लोक, लोक। चादर। चादर को हम कहते हैं बेड शीट, बेड शीट। बिस्तर। बिस्तर को हम बोलते हैं इंग्लिश में बेड, बेड। इसे हम कहते हैं हिंदी में वातानुकूलक, वातानुकूलक। और इसे इंग्लिश में कहते हैं एयर कंडीशनर, एयर कंडीशनर, जिसे हम शॉर्ट में कहते हैं एसी, एसी। ये है पंखा, पंखा। इसे हम इंग्लिश में कहते हैं फैन, फैन। ये है चूल्हा, चूल्हा, जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं स्टोव, स्टोव। ये है चिमटा, चिमटा। इसे हम इंग्लिश में कहते हैं टोंग, टोंग। और दोस्तों ये है मेज़, मेज़। इसे इंग्लिश में क्या कहते हैं, अगर आपको पता हो तो कमेंट्स करके ज़रूर बताइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।